तो स्टार्ट करते हैं, क्रिएट करेंगे Header. आ, उसके लिए मैं यहाँ पे एक प्रोजेक्ट ऐड, आ, एक फोल्डर ऐड कर रहा हूँ जिसका नाम है प्रोजेक्ट्स, लाइक मिनी प्रोजेक्ट्स हम यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। तो अभी जब हमने जो जो भी सारी चीज़ें यहाँ पे एक एक टॉपिक के फॉर्म में पढ़ी, उसको हम कम आ, एक साथ आ, करके उसको हम यूज़ करके मिनी प्रोजेक्ट्स यहाँ पे क्रिएट करेंगे, जो कि स्टैटिक होंगे, सिर्फ H T M L C S S होगा। बाद में हम javascript सीखेंगे तो हम उसको बनाएंगे, मतलब वो फिर इंटरेक्ट कर पाएगा आपसे, जहाँ पे सर्वर होगा, आपका पेज में javascript होगा, तो जब आप किसी चीज़ पे क्लिक करोगे या फिर कुछ भी करोगे तो कुछ एनिमेशंस होंगे और वो react करेगा सिंपली आपके क्लिक करने पे, या फिर बहुत सारी इवेंट्स होते हैं उन सब चीज़ों। बट अभी के लिए स्टैटिक पेजेस क्रिएट करेंगे एंड स्टैटिक प्रोजेक्ट्स क्रिएट करेंगे। मान लेते हैं आप ई कॉमर्स वेबसाइट बना रहे हैं, आपके पेज में कार्ट पेज होगा, तो वो सारी चीज़ें हम स्टैटिक पेजेस के फॉर्म में बनाना यहाँ पे हम सीखेंगे, ताकि बाद में हमें आसानी हो वो पेजेस क्रिएट करने में। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम। पहला प्रोजेक्ट हमारा नेव बार का, जिसमें हम सिर्फ नेव बार बनाना सीखेंगे। एक सिंपल सा नेव बार कैसे क्रिएट कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल नेव बार होगा, ऐसा नहीं है, बट सिंपल आप अपने प्रोजेक्ट के लिए एक सिंपल सा नेव बार आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद जितना ज़्यादा आप टाइम देते हैं उतना अच्छा ये प्रोजेक्ट बनता है। ओके, तो हम बहुत कम समय में देखेंगे बेसिक सा नेव बार कैसे क्रिएट कर सकते हैं। In the project I will add the H T M L file, एक H T M L file add करेंगे और एक C S S file add करेंगे। मैं यहाँ पे एक पहला फाइल ऐड कर लेता हूँ जिसका नाम है nav bar dot H T M L, like this. यहाँ पे html ऐड कर लेते हैं लाइक this. ये बेसिक हमारा टेम्पलेट है html का। और इसके बाद इस डॉक्यूमेंट का टाइटल हम यहाँ पे लिख देते हैं nav bar example. Okay, now इस फाइल को रन कर लेते हैं। तो ओपन करेंगे इसको हम लाइन लाइव सर्वर में, एंड then इस ब्राउजर में ये ओपन हो गया लाइक this. अभी हमें क्या करना है, इस बॉडी के अंदर नेव बार क्रिएट करना है। तो जनरली जो हम नेव बार क्रिएट करते हैं या तो हम उसको Header बोलते हैं, लाइक उसके लिए हमारे पास एक टैग है Header, क्योंकि वो Header होता है तो हमने ये Header टैग का यूज़ किया। इसके अंदर मुझे यूज़ करना है, मैं एल आई का यूज़ नहीं करूँगा, लिस्ट का यूज़ नहीं करूँगा, मैं सिंपली डिव क्रिएट करूँगा। तो मैंने यहाँ पे एक डिव क्रिएट किया एंड then इस डिव के अंदर हमने एक, हमें एक बटन देना है, तो उसमें होगा एंकर टैग। एंकर टैग दिया, स्लैश करेंगे तो हमारे हम होम पेज पे आ जाएंगे और हमने लिखा यहाँ पे home. Now you can see कि यहाँ पे एक एलिमेंट ऐड हो गया है होम। तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे होम आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा Header हो गया। यहाँ पे मल्टीपल लिंक्स होंगे, तो इस डिव को मैं और भी कॉपी क्रिएट कर लेता हूँ एंड then यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं होम के बाद हमने लिखा कुछ भी, हमने कहा store like this, and then उसके बाद हमने यहाँ पे लिखा डैशबोर्ड लाइक this. तो ये जो हमने तीन लिंक्स क्रिएट किए, थोड़ा सा उसको और कॉम्प्लेक्स करते हैं। तो तीन बटन हमारे राइट हैंड साइड पे होंगे, तीन बटन लेफ्ट हैंड साइड पे होंगे। तो क्योंकि ये तीन का हम एक ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं और ये तीन का एक ग्रुप, तो इनको एक ग्रुप में कन्वर्ट करने के लिए हम इसको अगेन डिव में रैप कर सकते हैं या फिर सेक्शन में। तो हम इसको अगेन एक डिव में रैप कर देते हैं लाइक this. तो हमने एक डिव में इसको रैप कर दिया। एक और दूसरा डिव क्रिएट कर लेते हैं जिसके अंदर फिर से तीन बटन्स होंगे, तो कॉपी किया एंड then इस डिव के अंदर हमने कहा तीन बटन ये हो गए। ओके, तो हमने इसको लिखा सेक्शन वन या फिर राइट हैंड साइड या फिर left hand side. So left side के बटन्स एंड then ये हो जाएंगे हमारे राइट right side buttons. Okay, now पहले तो लेफ्ट और राइट तब होगा जब ये एक रो के फॉर्म में होंगे। उस रो के फॉर्म में क्रिएट करने के लिए हम इस Header में फ्लेक्स एलिमेंट अप्लाई कर सकते हैं, इसको हम फ्लेक्स बॉक्स क्रिएट कर सकते हैं इसको। तो सिंपली मैं ओनली ओनली मैं फ्लेक्स का यूज़ करूंगा यहाँ पे, ओनली फ्लेक्स। तो ओनली फ्लेक्स का यूज़ करके हम बहुत अच्छे लेआउट्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक स्टाइल ऐड कर लेते हैं। स्टाइल ऐड करने के लिए प्रोजेक्ट्स के अंदर ही मैं ऐड कर लेता हूँ nav bar dot C S S and then nav bar dot C S S को इस HTML के साथ लिंक करेंगे। यूज़ करेंगे लिंक टैग का related to style sheets dot slash nav bar dot C S S. Now इसके अंदर Header है, इसके अंदर डिव है, एंड डिव के अंदर अगेन जो डिव्स हैं वो हमारे लिस्ट के बटन्स हैं। तो वापस चलते हैं नेव बार में और यहाँ पे हम Header के लिए स्टाइल अप्लाई कर देते हैं। हमने कहा Header, क्योंकि मुझे इसको साइड बाय साइड दिखाना तो हम इस पर डिस्प्ले सेट कर सकते हैं। सो हमने इस पर लिखा display is equals to flex. तो नाउ दो डिव हैं, लेकिन क्योंकि डिव एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है उसके अंदर भी डिव हैं, तो ये एक के नीचे एक आ रहे हैं, बस दो डिव जो कि Header के अंदर डायरेक्ट चाइल्ड थे वो अब साइड बाय साइड आ गए हैं। तो हमें क्या करना है कि जो Header के अंदर एक और डिव है, Header के अंदर एक और डिव है, ये रहा Header के अंदर जितने चाइल्ड डिव्स हैं उसमें हमें flex is equals to flex is sorry display, display is equals to flex करना है लाइक this. तो ये भी फ्लेक्स हो गया। ओके, एंड Header के अंदर जो डायरेक्ट चाइल्ड है उसके अंदर मुझे अप्लाई करना, तो मैं इसको यहाँ पे एक एंगुलर ब्रैकेट का यूज़ कर सकता हूँ, जिसकी वजह से मैं बताऊंगा कि Header के अंदर जो डायरेक्ट चाइल्ड है सिर्फ उस पर मुझे डिस्प्ले फ्लेक्स अप्लाई करना है। नाउ ये जो डिव है, क्योंकि इस मैंने कहा जब Header तो ये डिस्प्ले अप्लाई हो गया, तो जब मैं कहता हूँ ये वाले डिव, इसका मतलब क्या है, इसमें हम बॉर्डर अप्लाई करके देखते हैं। हमने कहा border is equals to one pixels solid and कोई भी एक कलर डोजर ब्लू। तो आप देख सकते हो उसमें बॉर्डर आ चुका है। Let's make it black, तो हमको समझने में थोड़ा आसानी होगी, ब्लैक। तो इस तरह से दो डिव थे, उसमें हमने फ्लेक्स अप्लाई किया। अगर मैं इस एरो को रिमूव करूँ तो क्या होगा, हर एक डिव में हम सेलेक्ट कर रहे हैं, हम ऐसा नहीं चाहते Header के अंदर डायरेक्टली जो डिव्स हैं उस पर मुझे अप्लाई करना। तो इस तरह से हम चाहते हैं कि एक राइट हैंड पे चला जाए, एक लेफ्ट हैंड पे चला जाए। तो हमारे पास जस्टिफाई कंटेंट होता है। हमने देखा था कि अगर हम फ्लेक्स अप्लाई करते हैं तो डिफ़ॉल्ट जो मेन एक्सिस होती है वो होगी हमारी एक्स एक्सिस, और जब मैं जस्टिफाई कंटेंट करता हूँ तो वो एक्स एक्सिस मतलब कि मेन एक्सिस पे अप्लाई होगा। तो फ्लेक्स की और जस्टिफाई कंटेंट करेंगे तो वो मेन एक्सिस पे अप्लाई होगा। तो हमने यहाँ पे लिखा जस्टिफाई कंटेंट, क्या करना है, स्पेस बिटवीन, तो जो दोनों डिव हैं उसके बीच में स्पेस रहेगा, like this, sorry not space between, यहाँ पे आएगा जस्टिफाई कंटेंट, क्योंकि हम मेन एक्सिस है हमारा भी रो, एंड रो हमारा मेन एक्सिस है, तो जस्टिफाई कंटेंट है वो मेन एक्सिस पे काम करेगा। Let's make it centre. Okay sorry sorry यहाँ पे नहीं आएगा, ये आएगा Header के अंदर, क्योंकि Header के अंदर हमने फ्लेक्स ऐड किया, तो Header के अंदर जो कंटेंट है जो कि फ्लेक्स है ओके, तो उस पर हमें अप्लाई करना है, क्योंकि हम इन दोनों डिव को एक एक एलिमेंट मान रहे हैं जो कि Header के अंदर है। तो इन एलिमेंट को हमें इस साइड ले जाना है या फिर इस साइड ले जाना है या फिर बीच में रखना है। तो हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे Header में justify content, let's make it centre, तो सेंटर में आ गया। मुझे कहना है स्पेस बिटवीन, स्पेस अराउंड में ये आ गया, स्पेस बिटवीन में ये दोनों साइड बाय साइड चलाएंगे, बीच में स्पेस रहेगा लाइक this. अब क्या करना, हमें जो Header के अंदर डिव है, डिव के अंदर और भी डिव्स हैं, तो हम डिव डिव करके सेलेक्ट ना करें, हम इसको कह देते हैं रो एंड कॉलम, ओके, या फिर हम इसको कह देते हैं नेव, आ, हम इस पर क्लास अप्लाई कर देते हैं, class is equals to nav, क्योंकि एक नेव है, एक जो एलिमेंट्स को कंटेन करता है उसको हम नेव कहते हैं। हमने उसको कहा class is equals to nav, and इसके अंदर जितने डिव हैं वो नेव आइटम हो जाएंगे। ओके, जनरल जो एक कन्वेंशन है वो हम फॉलो कर रहे हैं। तो जो नेव के अंदर है उसको हम बोलेंगे nav hyphen item, nav item. Okay, and जो नेव आइटम के अंदर जो लिंक है, ये रही सारी लिंक्स, हम इसको क्लास अप्लाई कर देते हैं nav, nav link like this. Now classes से हम उसको सेलेक्ट करते हैं, तो हमने इस, हमें इस डिव को सेलेक्ट करना है which is dot नेव, ये हो गया सेम चीज़। अब हमें डॉट नेव आइटम को सेलेक्ट करना है, हमने कहा nav item like this. Nav item में हमें जो मार्जिन है, मार्जिन राइट हमें सेट करना है which is ten pixels like this. Space आ गया टेन पिक्सल्स का। लेट्स चेंज द कंटेंट, यहाँ पे लिख देते हैं log in, register, log out. Okay, ये हो गया। Now border की ज़रूरत नहीं है, इसको रिमूव करते हैं like this. Okay, now dot nav link में हमें अप्लाई करना है नेव लिंक। तो जो लिंक है उसमें हमें टेक्स्ट डेकोरेशन को नन करना है, तो जो ब्लू जो आपको दिख रहा है उसके नीचे अंडरलाइन दिख रही है वो रिमूव हो जाएगी like this. Okay, text decoration none. Dashboard में क्यों नहीं हुआ अप्लाई, ये रहा डैशबोर्ड, इसमें हमने क्लास अप्लाई नहीं किया, that is why. Class is equals to nav link like this. वापस चलते हैं टेक्स्ट, इसमें कलर अप्लाई कर देते हैं, टेक्स्ट कलर। तो हमने लिखा colour is equals to black like this. Okay, Header में हाइट सेट कर दें, तो इसमें हमने कहा height is equals to twenty pixels, and then इसमें कलर अप्लाई कर देते हैं, so background colour is equals to Dodger blue like this. Okay, अब ये Header है, इसमें मार्जिन पैडिंग ऐड हो रही है, तो इसमें जो मार्जिन पैडिंग है उसको अप्लाई कर देते हैं, margin is equals to zero and then padding is equals to zero. Apply नहीं हुआ, इसका मतलब है कि जो मार्जिन एंड पैडिंग आ रही है वो बॉडी से आ रही है, तो एक इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, बॉडी में ऐड कर देते हैं। हमने कहा बॉडी, बॉडी में जो by default margin and padding होती है उसको हमें करना है यहाँ पे ज़ीरो, मार्जिन ज़ीरो, पैडिंग भी ज़ीरो कर देते हैं अगर है तो, वैसे तो नहीं है, लाइक दिस। हमारा Header है, Header के अंदर बिल्कुल एकदम स्पेस ज़्यादा है, इसको कर देते हैं थर्टी पिक्सल्स का लाइक this. सो हमें जो एलिमेंट्स उसको अब सेंटर में लाना है, तो सेंटर में लाने के लिए क्या कर सकते हैं हम, justify content space between. But अगर हमको हॉरिजॉन्टल, सॉरी वर्टिकली हमें सेंटर में लाना है तो सेकेंड एक्सिस, सेक, उसके लिए हम कहेंगे align content sorry align items is equals to center, तो ये आ गया सेंटर में। ओके, उस तरह से काम करेगा। नाउ Header में अगर आप पैडिंग ऐड करना चाहते हो लेफ्ट एंड राइट में, तो यहाँ पे हम कहेंगे padding is equals to, padding is equals to अपना ये हो जाएगा जी, अगर मैं कहता हूँ टेन पिक्सल्स तो चारों साइड से हो जाएगा ये, टेन पिक्सल्स तो ये चारों साइड से हो जाएगा। बट मुझे सॉरी ये नहीं, मुझे टॉप सॉरी मुझे टेन पिक्सल्स किया हमने, और अगर मैं उसके पहले एक वैल्यू ऐड करता हूँ जीरो पिक्सल्स तो उससे क्या होगा, टॉप एंड बॉटम का जीरो पिक्सल्स हो जाएगा, लेकिन लेफ्ट एंड राइट का क्या हो जाएगा, ten pixels. Okay, like this मैं टू वैल्यूज यहाँ पे सेट कर रहा हूँ, तो टेन पिक्सल्स, अगर मैंने इसको कहा ट्वेंटी पिक्सल्स तो लेफ्ट एंड राइट से ये स्पेसिंग बढ़ेगा, मैंने कहा टेन पिक्सल्स, तो दोनों साइड से मैंने यहाँ पे पैडिंग ऐड कर दिया। तो इस तरह से मैं यहाँ पे क्रिएट कर सकता हूँ बेसिक सा नेव बार। आप इसके कलर्स भी चेंज कर सकते हो, let me change the colour to the white, तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा। ओके, कलर सिलेक्शन आप अपने हिसाब से कर सकते हो, डोजर ब्लू को थोड़ा और डार्क करेंगे तो थोड़ा और अच्छा लगेगा, लाइक दिस। ओके, एंड इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, तो हमने यहाँ पे लिखा font family is equals to कोई भी एक बेसिक सा फॉर्म ऐड कर देते हैं लाइक दिस, सन सेरिफ ये। ओके, सिंपल। ओके, बहुत मैंने जूम किया इसलिए आपको फॉन्ट बहुत बड़े दिख रहे होंगे, तो जब ये जूम आउट होगा तो कुछ इस तरह से दिखेगा। अभी भी इसका हाइट बहुत कम है, so let's make to forty pix, fifty pixels like this. Okay, so इस तरह से एक बेसिक सा जो नेव बार है वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो अभी हम देख रहे हैं इसको जब हम क्लोज कर रहे हैं तो ये इसका जो साइज़ है वो बहुत, क्योंकि अगर नेव बार में आइटम ज़्यादा हो, मैंने स्क्रीन को छोटा किया तो आप देखो यहाँ पे नीचे हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार आ रहा है, ठीक है। तो हम इसको कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि जैसे ही हमारा स्क्रीन छोटा हो ये जो नेव बार है ये वर्टिकल में आ जाए। ओके, तो उसको हम कैसे करेंगे देखेंगे उसको हम नेक्स्ट वीडियो में। ओके, तो आप छोटी स्क्रीन में कुछ अलग नेव बार दिखा सकते हो, बड़े स्क्रीन में कुछ अलग नेव बार, ये कैसे किया जाता है will see in the next video. Thanks for watching.